हेलो फ्रेंड्स, आज हम इंग्लिश ग्रामर का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं। उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि साउंड क्या होती है। पंखा चलता है तो साउंड होती है, पेन गिरता है तो साउंड होती है, एक्सीडेंट होता है तो साउंड होती है। लेकिन इस प्रकार की हर साउंड को हम स्पीच नहीं कह सकते। केवल वही वर्ड्स, वही बातें जो इंसान के मुंह से निकलती हैं उसे स्पीच कहते हैं। और इस स्पीच के कुछ पार्ट्स होते हैं जिन्हें हम कहते हैं parts of speech. Parts of speech होते हैं आठ। There are eight types of part of speech. वो क्या है? Noun, pronoun, adjective, adverb, verb, conjunction, interjection. तो ये सारी क्या हैं? ये सब के सब हैं पार्ट्स ऑफ स्पीच। इनमें से नाउन और प्रोनाउन हम पहले ही कर चुके हैं। नाउन और प्रोनाउन का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप वहां से, अगर अभी तक आपको जानकारी नहीं है कि नाउन और प्रोनाउन क्या होता है तो आप उन वीडियोज पे ये सब देख सकते हैं, क्योंकि नाउन और प्रोनाउन आने के बाद ही आप ADJECTIVE को समझ सकते हैं। तो चलिए बात करते हैं ADJECTIVE की। ADJECTIVE क्या होता है? बेसिकली पहले तो इसकी प्रोनाउंसिएशन की बात कर लेते हैं। अधिकतर लोग इसे ADJECTIVE बोलते हैं, ये डी भी बोलते हैं, लेकिन सही प्रोनाउंसिएशन क्या है? ADJECTIVE. डी जो है इसमें साइलेंट होता है। तो चलिए करते हैं ADJECTIVE. यहां पर कुछ सेंटेंसेज लिखे हुए हैं। Mohan is a boy, she is a teacher. हम इसमें बॉय क्या है? नाउन है। मोहन क्या है? नाउन है। सी क्या है? प्रोनाउन है। ये चीजें हम कर चुके हैं। और टीचर क्या है? नाउन है। इन सेंटेंसेज को देख करके ये चीजें तो हम पहचान लेते हैं, लेकिन अगर सेंटेंस इस तरह से आ जाए, Mohan is a clever boy, अब समस्या यहां पैदा हो जाती है कि बॉय तो नाउन है, तो फिर क्लेवर क्या है? अगर हम देखें कि Mohan is a boy, Mohan एक लड़का है, लेकिन यहां क्या Mohan is a clever boy, Mohan एक चालाक लड़का है। कैसा लड़का है? एक क्लेवर बॉय है। अब क्लेवर क्या है? ये बॉय की QUALITY है कि बॉय कैसा है? क्लेवर है। किसके बारे में बता रहे हैं? मोहन के बारे में। तो जो वर्ड किसी नाउन को क्वालिफाई करे या उसमें कुछ ऐड करे, उसके बारे में कुछ बताए, उसकी कोई QUALITY बताए, उसे हम क्या कहते हैं? ADJECTIVE कहते हैं। क्योंकि यहाँ क्लेवर जो है वो मोहन के बारे में बता रहा है कि वह क्लेवर है।
बॉय तो है लेकिन क्या है? क्लेवर है। दूसरा है she is a smart teacher, कि टीचर तो है लेकिन कैसी टीचर है? स्मार्ट टीचर है। I am a tall boy, मैं बॉय तो हूं लेकिन कैसा हूं? टॉल हूं। This is a marker, marker तो है लेकिन अगर मैं कहूं this is a white marker, कैसा मार्कर है? वाइट मार्कर है। कि कैसे रंग का है? सफेद रंग का है। तो जो वर्ड किसी नाउन या फिर प्रोनाउन, सी क्या है? प्रोनाउन है, जो किसी नाउन के बारे में या प्रोनाउन के बारे में कुछ क्वालिफाई करे या कुछ उसमें ऐड करे, उसे क्या बोलते हैं हम? उसे हम ADJECTIVE बोलते हैं। और यहां पर दो वर्ड क्लेवर और स्मार्ट, वो क्या है? ADJECTIVE है। क्लेवर आपको बॉय के बारे में बता रहा है, नाउन के बारे में, मोहन के बारे में, और जो स्मार्ट है वो बता रहा है आपको सी के बारे में कि वह स्मार्ट है, एक प्रोनाउन के बारे में ऐसा बता रहा है। आइए जानते हैं हम इसकी डेफिनेशन के बारे में। तो देखिए यहाँ पर क्या डेफिनेशन बनती है ADJECTIVE की। An adjective is a word which qualifies a noun और प्रोनाउन। जो एक नाउन या प्रोनाउन को क्वालिफाई करता है, ये हम एग्जाम्पल्स से जान चुके हैं। अब एग्जाम्पल्स से हमने ये देखना है कि ADJECTIVE का यूज कहाँ पर प्रीडिकेटिव होता है और कहाँ पर एट्रीब्यूटिव होता है। एग्जाम्पल देखिए, Ashoka was a wise king. तो किंग क्या है? नाउन है। वाइज क्या है? बुद्धिमान। कभी अशोका एक वाइज किंग था, तो वाइज क्या हो गया यहां पर? ADJECTIVE हो गया। किसका? नाउन को क्वालिफाई कर रहा है। लेकिन एक देखने वाली बात यह है कि यहां पर यह ADJECTIVE नाउन के साथ ही है, नाउन से ठीक पहले है। और इसमें सी इज स्मार्ट, वह स्मार्ट है, सी क्या है? प्रोनाउन, और ADJECTIVE तो नाउन या प्रोनाउन को क्वालिफाई करता है। तो सी को क्या क्वालिफाई कर रहा है? स्मार्ट, कि सी इज स्मार्ट. तो ये क्या है? ये ADJECTIVE है क्योंकि ये सी को क्वालिफाई कर रहा है। लेकिन देखने वाली बात यह है कि यहां पर स्मार्ट नाउन या प्रोनाउन के साथ नहीं है और यहां पर ये नाउन के साथ ही है। तो दोनों है तो ADJECTIVE, ये भी और ये भी, लेकिन दोनों का यूज अलग-अलग प्रकार से हुआ है। तो जब तो कोई ADJECTIVE नाउन से ठीक पहले आए, यानी कि नाउन उसको फॉलो करे, वहां तो होता है एट्रीब्यूटिव यूज ऑफ ADJECTIVE। कौन सा?
Attributive use of ADJECTIVE, ये कौन सा यूज है ADJECTIVE का? एट्रीब्यूटिव यूज है। और जहां पर ये नाउन या प्रोनाउन से अलग हो, अब यहां पर इससे अलग है, ये किसी नाउन को फॉलो नहीं करता, सिंपल सी बात। ADJECTIVE की पहचान आपको हो गई, उसके बाद नाउन है तो एट्रीब्यूटिव, और उसके बाद नाउन नहीं है तो प्रेडिकेटिव। तो ये कौन सा यूज हो गया? प्रीडिकेटिव यूज हो गया। आपको जब हमने सेंटेंस किया था उसमें बताया था कि Subject और Predicate क्या होता है। Subject जो काम को करता है उसके बाद वाला सारा हिस्सा प्रेडिकेट होता है। ये भी एक तरीका है इसको याद करने का कि प्रेडिकेटिव यूज ADJECTIVE का कहां पे होगा, जब वो प्रेडिकेट में होगा, लेकिन उसके बाद नाउन नहीं होगा। तो यहां पर ADJECTIVE का प्रेडिकेटिव यूज है और यहां पर एट्रीब्यूटिव यूज है। सिंपल सी बात, नाउन से पहले आएगा तुरंत तो एट्रीब्यूटिव, और यहां नाउन को फॉलो नहीं, नाउन इसको फॉलो नहीं करेगा तो प्रेडिकेटिव। आगे एग्जांपल देखिए, the cat was black. तो यहां पर ब्लैक, कैट कैसी है? ब्लैक है, लेकिन यहां पर कौन सा यूज हो गया? प्रीडिकेटिव। और उसके बाद आई सा अ ब्लैक कैट। अब कैट नाउन है और कैट नाउन के साथ क्या है? ADJECTIVE. के कैट कैसी है? काले रंग की है, ये इसकी QUALITY बता रही है। तो यहां पर कौन सा यूज हो गया ब्लैक का? एट्रीब्यूटिव, यहां पे ब्लैक का यूज हो गया। तो इस प्रकार से हमने क्या देखा कि एट्रीब्यूटिव और प्रेडिकेटिव यूज किस प्रकार से हम ADJECTIVE को कर सकते हैं। चलिए आपको एक बात और बता देता हूं, बड़ी इंपॉर्टेंट, महत्वपूर्ण बात है। मैंने डिटरमाइनर का एक वीडियो बनाया हुआ है, अगर आपने नहीं देखा तो आपसे ज़रूर देखें, उसी से आपको ये बात समझ में आ पाएगी। यहाँ पर आ क्या है? डिटरमाइनर है। वाइज क्या है? ADJECTIVE है। आपने ADJECTIVE और डिटरमाइनर में कंफ्यूज नहीं होना है, क्योंकि जो ADJECTIVE है और जो डिटरमाइनर है ये दोनों नाउन से पहले आते हैं, लेकिन ADJECTIVE नाउन के बाद भी आ सकता है। जैसे यहां पर लिख दिया आई सा अ ब्लैक कैट, यहां पर तो कैट से पहले है, लेकिन यहां पर क्या द कैट वॉज ब्लैक, यहां पर कैट के बाद है। जब मैंने आपको बताया कि प्रेडिकेटिव और एट्रीब्यूटिव यूज, यानी कि जो ADJECTIVE है वो नाउन से अलग होकर के भी आ सकता है, प्रेडिकेटिव यूज में भी आ सकता है, लेकिन जो डिटरमाइनर है उसके बाद हमेशा नाउन ही होगा। यानी कि एक डिफरेंस तो ये हो गया कि ADJECTIVE तो नाउन से अलग होकर के भी आ सकता है, लेकिन जो डिटरमाइनर है वो हमेशा नाउन से पहले ही आएगा। दूसरा डिफरेंस क्या है कि कोई भी डिटरमाइनर है वो ADJECTIVE हो सकता है, वो विशेषण हो सकता है, लेकिन कोई भी ADJECTIVE कभी भी डिटरमाइनर नहीं हो सकता। मतलब डिटरमाइनर तो ADJECTIVE का काम कर सकता है, लेकिन ADJECTIVE डिटरमाइनर का काम नहीं करता है। ये डिफरेंस आपको पता होना चाहिए, तभी आप ADJECTIVE और डिटरमाइनर में डिफरेंस कर पाएंगे। आइए आगे चलते हैं, इसके टाइप्स करते हैं। टाइप को शुरू करने से पहले जैसे मैंने आपको बताया कि डिटरमाइनर और ADJECTIVE में क्या फ़र्क है, एक चीज़ और आपके लिए बहुत जानना ज़रूरी हो जाती है कि जैसे ये तो हमने कर ही लिया कि डिटरमाइनर ADJECTIVE हो सकता है, लेकिन ADJECTIVE डिटरमाइनर नहीं हो सकता। दूसरा डिफरेंस हमने क्या किया कि डिटरमाइनर नाउन से पहले ही आता है, लेकिन ADJECTIVE जो है नाउन से पहले भी आ सकता है और प्रेडिकेटिव में भी इसका यूज हो सकता है। और तीसरा जो सबसे बड़ा डिफरेंस है और इम्पोर्टेंट डिफरेंस है वो ये है कि जो डिटरमाइनर है उसकी फॉर्म्स नहीं होती। अगर डिटरमाइनर आ है तो यही है, अगर दा है तो यही है, इसकी कोई फॉर्म्स नहीं होती। लेकिन जो ADJECTIVE है उसकी डिग्रीज होती है। जैसा आप हिंदी में करते हो सुंदर, सुंदरतर, सुंदरतम, यानी कि सुंदर, मैं सुंदर हूं, और किसी और से ज़्यादा सुंदर है तो उसके लिए सुंदरतर का प्रयोग होगा, और सबसे ज़्यादा सुंदर है तो सुंदरतम का प्रयोग होगा। ऐसे ही इसमें भी क्या होता है, जैसे वाइज, वाइजर, वाइजेस्ट। वाइज एक ADJECTIVE है, इसकी जो कंपैरेटिव डिग्री बनेगी, जिसके साथ अगर हमें दो की तुलना करनी हो तो उसका क्या बनेगा, वाइजर, और अगर दो से ज़्यादा की तुलना करनी हो तो फिर वाइजेस्ट। तो मतलब क्या है कि जो ADJECTIVE है उसकी डिग्रीज हो सकती हैं, उसकी फॉर्मेशन में चेंज हो सकता है, लेकिन जो डिटरमाइनर है उसकी फॉर्मेशन में चेंज नहीं होता। ये चेंजेस कैसे आते हैं? कई बार तो हमने देखा कि ब्यूटीफुल को हम ब्यूटीफुलर नहीं करते या ब्यूटीफुलेस्ट, क्या करते हैं, मोर ब्यूटीफुल, मोस्ट ब्यूटीफुल। तो वो कैसे होता है? हम इन कंपैरेटिव और सुपरलेटिव डिग्री का यूज कैसे करते हैं, इसके लिए हम एक अलग से वीडियो बनाएंगे जिसमें इसकी पूरी डिटेल इंफॉर्मेशन आपको दी जाएगी। पहले हम देखते हैं कि ADJECTIVE के टाइप्स कौन-कौन से हैं। ADJECTIVE का पहला टाइप जो हम करेंगे उसका नाम है ADJECTIVE ऑफ QUALITY या फिर DESCRIPTIVE ADJECTIVE। जैसे नाम से ही पता चल रहा है कि यह QUALITY के बारे में बताता है। अब QUALITY किसी की क्या हो सकती है? कोई लंबा है, कोई छोटा है, कोई मोटा है, कोई सफ़ेद है, कोई ब्लैक है, वाइट है, हॉट है, कोल्ड है। तो इस प्रकार से ये क्वालिटीज हो सकती हैं। तो ADJECTIVE ऑफ QUALITY या DESCRIPTIVE क्यों बोलते हैं? क्योंकि डिस्क्राइब करता है, ये उसको बताता है, उसका वर्णन करता है। किसका? किसी भी QUALITY का। वो QUALITY साइज में हो सकती है, कलर की हो सकती है, शेप की हो सकती है, जैसा कि एग्जांपल्स में देखिए, I saw a white horse. White क्या है? ADJECTIVE है। और हॉर्स कैसा है? वाइट है, कलर की है, कलर की QUALITY बता दी गई। He lost a white marker, same एक वाइट मार्कर उसने खो दिया। राम इज इंटेलिजेंट, कैसा है? इंटेलिजेंट है। ये उसकी पर्सनल QUALITY बता दी कि वह इंटेलिजेंट है, बुद्धिमान है। फ्लावर्स आर ब्यूटीफुल, फ्लावर्स सुंदर हैं। ये उनकी अपीयरेंस की QUALITY बता दी कि कैसे दिखाई देते हैं। कोई फैट दिखाई देता है, he is a fat boy. She ate stale rice, उसने राइस खाए हैं, कैसे राइस खाए हैं? स्टेल, जो बासी थे। ये राइस की QUALITY बता दी। Ram drink hot tea, Ram ने चाय पी लेकिन चाय कैसी थी? गर्म थी, कोल्ड नहीं थी। तो इस प्रकार से जो वर्ड्स डिस्क्राइब करते हैं, बताते हैं QUALITY को, उनको क्या बोलते हैं? ADJECTIVE of QUALITY। आप डेफिनेशन से देख लीजिए, ADJECTIVE of QUALITY is a word, एक ऐसा वर्ड होता है that tells us about the qualities of a person और thing being talked about, being talked about, जिसके बारे में बात हो रही है, उस पर्सन के या चीज के, कोई भी हो सकता है, नाउन प्रोनाउन, उस पर्सन के या चीज के बारे में, उसकी क्वालिटीज के बारे में जो वर्ड हमें बताता है उसको क्या बोलते हैं? ADJECTIVE of QUALITY वह कहते हैं। जैसे यहाँ पर हॉर्स के बारे में बता दिया, यहाँ पर एक पर्सन के बारे में बता दिया, यहाँ पर थिंग के बारे में बता दिया। तो जो किसी पर्सन या थिंग के बारे में, जिसके बारे में बात कर रहे हैं, बताते हैं, उसको क्या बोलते हैं? ADJECTIVE of QUALITY। आइए करते हैं नेक्स्ट टाइप। आइए अब करते हैं second part of ADJECTIVE, that is proper ADJECTIVE। Hindi में से बोलते हैं व्यक्तिवाचक विशेषण। इससे पहले हमने कौन सा किया? गुणवाचक विशेषण, ADJECTIVE of QUALITY, क्योंकि उसमें गुण के बारे में बात हो रही थी। अब प्रॉपर ADJECTIVE है तो किससे बनेगा? प्रॉपर, यानी किसी प्रॉपर चीज से बनेगा। और प्रॉपर चीज क्या है? Proper noun. आपने नाउन में एक टाइप पढ़ा था, proper noun. So proper ADJECTIVE is an ADJECTIVE, एक ऐसा विशेषण है दैट इज फॉर्म्ड, जो फॉर्म होता है किससे? फ्रॉम आ प्रॉपर नाउन, जो प्रॉपर नाउन से ही फॉर्म होएगा। यानी कि इसकी सबसे बड़ी पहचान यह है कि अगर आपको प्रॉपर नाउन के बारे में जानकारी है कि प्रॉपर नाउन क्या होता है, तब आप इस ADJECTIVE को आसानी से पहचान पाएंगे। जैसे कि एग्जांपल्स में देखिए, अमेरिका से क्या बना? अमेरिकन। अमेरिका क्या है? प्रॉपर नाउन है। इसके बाद है एशियन। एशिया क्या है? प्रॉपर नाउन है। आपने अमेरिका से बना लिया, अमेरिका से बन गया अमेरिकन। एशिया से क्या बना?
Asian. I like Chinese food, Chinese किससे बना? चाइना से बना। She is learning French language, French किससे बना? फ्रांस। फ्रांस क्या है? प्रॉपर नाउन है। आगे Shakespearean sonnets are very easy, Shakespeare क्या है? एक व्यक्ति का नाम है। ये तो चलो जगहों के नाम थे, एशिया, अमेरिका, चाइना। और शेक्सपियर क्या है? एक बहुत बड़े ड्रामाटिस्ट हुए हैं, बहुत बड़े पोएट हुए हैं। तो उससे क्या बना? शेक्सपियरियन। उन्हें सोनेट्स लिखे हैं कि जो शेक्सपियरियन सोनेट्स हैं आर वेरी इजी। तो इसमें शेक्सपियरियन, इसमें चाइनीज, इसमें एशियन, इसमें अमेरिकन, ये सब प्रॉपर नाउन से फॉर्म हुए हैं, प्रॉपर नाउन से बने हैं। तो जो भी प्रॉपर नाउन से बने उनको क्या बोलते हैं? प्रॉपर ADJECTIVE. जैसे कि ऑस्ट्रेलिया से ऑस्ट्रेलियन, रसिया से रसियन। और किसकी QUALITY बता रहे हैं? किसी नाउन की। नाउन से बने ADJECTIVE, नाउन या प्रोनाउन की QUALITY तो बताते ही हैं, ADJECTIVE की ये तो बात ही ADJECTIVE कहते ही से हैं जो नाउन या प्रोनाउन की QUALITY बताए। और यहाँ पर एशियन बॉय की QUALITY, चाइनीज फूड की QUALITY, शेक्सपियरियन सोनेट्स की QUALITY, और फ्रेंच जो है वो लैंग्वेज की QUALITY. लैंग्वेज कैसी है? फ्रेंच है। तो ध्यान रखना, इसकी पहचान सबसे बड़ी ये भी होती है कि जब भी हम प्रॉपर ADJECTIVE को लिखेंगे तो पहला लेटर कैपिटल होगा। सबसे बड़ी पहचान है। आपको कुछ भी ध्यान नहीं आ रहा है कि कैसे पहचाने कौन सा ADJECTIVE है, अगर उस ADJECTIVE का पहला लेटर कैपिटल है तो वो समझो क्या है, वो प्रॉपर ADJECTIVE है। सबसे बड़ी पहचान इसकी ये है, ये आपको नोट करना है, क्योंकि ADJECTIVE तो दूसरे नाउन से भी बन सकते हैं। जैसे यहाँ पर चाइल्ड क्या है, कॉमन नाउन है, तो कॉमन से बन गया चाइल्डिश, लेकिन ये प्रॉपर ADJECTIVE तो नहीं हो सकता, क्योंकि प्रॉपर ADJECTIVE तो प्रॉपर नाउन से ही बनेगा, ये तो कॉमन नाउन है। एंगर ये एब्स्ट्रैक्ट नाउन है, इससे बन गया एंग्री। ब्यूटी से बन गया ब्यूटीफुल, ब्यूटी ये भी एब्स्ट्रैक्ट नाउन है। तो एब्स्ट्रैक्ट नाउन कॉमन नाउन से भी ADJECTIVE बनाए जा सकते हैं, लेकिन उनको हम प्रॉपर ADJECTIVE नहीं कह सकते। प्रॉपर ADJECTIVE वही है जो प्रॉपर नाउन से बनता हो। जैसे कि आपको मैंने एग्जांपल दे करके ये समझा दिया है। इनको क्या कहेंगे कि जो ब्यूटीफुल है ADJECTIVE ऑफ QUALITY, कोई एंग्री है ADJECTIVE ऑफ QUALITY. तो हमने देख लिया कि प्रॉपर ADJECTIVE क्या है। आइए चलते हैं तीसरे ADJECTIVE की ओर। आइए अब करते हैं ADJECTIVE ऑफ NUMBER। NUMBER से क्या मतलब है? नंबर से मतलब है संख्या से, वन टू थ्री, जिसको हम काउंट कर सकते हैं। जैसे पीपल है, लोगों को काउंट किया जा सकता है, मार्कर है, काउंट किया जा सकता है। तो ADJECTIVE ऑफ NUMBER क्या है, या फिर NUMERAL ADJECTIVE, इसको हिंदी में बोलते हैं संख्यावाचक विशेषण। आइए पहले देख लेते हैं कि संख्यावाचक विशेषण कैसे होता है। I have two brothers, brothers हैं, कितने हैं? टू हैं। टू क्या है? संख्या है। Three girls are playing, girls कितनी है? थ्री हैं, यानी कि गर्ल्स क्या है? नाउन। नाउन और प्रोनाउन की क्वालिटी बताने वाले वर्ड को क्या बोलते हैं? ADJECTIVE बोलते हैं। ये उसका टाइप है कि यहां पे नंबर है, संख्या है। He got the first place, कौन सा प्लेस? First place. इसके बाद सी अचीव्ड सेकंड पोजीशन, कौन सी पोजीशन? सेकंड पोजीशन। संख्या है कि भाई पहली जो फर्स्ट पोजीशन होती है उसके बाद second position. A double murder was attempted, कैसा मर्डर? डबल, दोहरा, तिहरा, ऐसे बोलते हैं कि दोहराई करो। दोहराई का मतलब क्या होता है कि एक बार हमने उसको पढ़ा हुआ उसको दोहराओ, यानी कि डबल टाइम। तो ये सब क्या है? ये संख्या है। तो जिस वर्ड से हमें ये पता चले कि वह वर्ड क्या कर रहा है, किसी नाउन की संख्या को बता रहा है। अब यहां तो फिक्स हो गई, two brothers, I have two brothers, fix है, थ्री नहीं है, वन नहीं है, टू है। थ्री गर्ल्स, गर्ल्स थ्री है, फोर नहीं है, टू नहीं है, तो यहां पे क्या फिक्स है। और जो ये फिक्स हो जाता है जिसमें संख्या के बारे में हमें फिक्स पता चले कि फिक्स संख्या है कितनी, three girls, how many girls, three girls, how many brothers, two brothers, ठीक है, कौन सा place, which place, first place, यानी कि जिसमें हमें पता चले कि इसमें संख्या का बोध करा रहा है वह ADJECTIVE, और किसके बारे में, नाउन के बारे में, उसको बोलते हैं हम डेफिनिट NUMERAL ADJECTIVE। यानी कि ADJECTIVE ऑफ नंबर तो है लेकिन उसके भी आगे एक पार्ट है, और ये जो हम पार्ट कर रहे हैं कौन सा है, डेफिनिट NUMERAL ADJECTIVE। अब डेफिनिट कैसे है? क्योंकि निश्चित, डेफिनिट का मतलब क्या होता है? निश्चित, फिक्स बताता है। अगर मैं यहां पर कर ले, कर देता सम गर्ल्स, भाई इसको छोड़ दो, थ्री गर्ल्स की बजाय लिख देता सम गर्ल्स, कुछ लड़कियां, अब पता नहीं कितनी, फिक्स नहीं है, उसको इंडेफिनिट बोल देंगे कि भाई इंडेफिनिट NUMERAL ADJECTIVE हो जाएगा। तो यहां तो ये फिक्स है, तो हम पहले बात कर रहे हैं डेफिनिट NUMERAL ADJECTIVE की। इससे आपको क्या पता चल रहा है कि जो ADJECTIVE है वो फिक्स संख्या को इंडिकेट करता है। अब देखिए यहां पे मैंने लिख दिया टू, यहां पे थ्री, आप करते हो one two three four five, ऐसे नंबर्स को बोलते हैं कार्डिनल नंबर। क्या बोलते हैं?
कार्डिनल। और ये क्या आते हैं, जैसे one two three, natural number, आपने मैथमेटिक्स में पढ़ा होगा natural number one two three four five six seven eight nine, कहीं तक भी, वो सब क्या है, कार्डिनल, कार्डिनल नंबर है, टू और थ्री। इसके बाद है फर्स्ट और सेकंड, आप बोलते हैं first second third fourth fifth sixth, इनको बोलते हैं ऑर्डर, ऑर्डिनल। अब इसमें जो दूसरा नंबर है वो है ऑर्डिनल नंबर, वो क्या है, जैसे फर्स्ट सेकंड लास्ट, कुछ भी हो सकता है, थर्ड फोर्थ फिफ्थ ऐसे। और आगे लास्ट में देखिए आप, ये फर्स्ट और सेकंड तो हो गया ऑर्डिनल, ये देखिए डबल, सिंगल, डबल, ट्रिपल, ये होते हैं मल्टीप्लिकेटिव। कौन से होते हैं, मल्टीप्लिकेटिव। इनको मल्टीप्लिकेशन बोल सकते हैं कि इसका डबल कर दो, इसका ट्रिपल कर दो। इनके आपको बोलते हैं कि, कि टू का ट्रिपल क्या होगा, तो आप टू इंटू थ्री करोगे, ट्रिपल, टू थ्री जा सिक्स, तो ट्रिपल हो जाएगा। तो इसको बोलते हैं हम मल्टीप्लिकेशन, मल्टीप्लिकेशन। जैसे इसमें हो गया आपका सिंगल आ जाएगा, डबल आ जाएगा, ट्रिपल, ये सारे के सारे वर्ड्स क्या करते हैं, एक फिक्स नंबर को बताते हैं। एक चीज आपको और बता देता हूं, अगर और डीप में जाना है, और डीप में कैसे, जैसे आपको आ गया I have two brothers, भाई इसमें टू जो है वो कौन सा ADJECTIVE है, सबसे पहले देख लिया ADJECTIVE ऑफ नंबर है, क्योंकि नंबर के बारे में बता रहा है। फिर देख लिया टू है तो डेफिनिट न्यूमरल ADJECTIVE है, डेफिनिट है। फिर देख लिया कि कार्डिनल नंबर है, तो आप क्या बोलोगे, definite cardinal numeral adjective. Definite के बाद क्या लगा दोगे, कार्डिनल है तो यहां पे कार्डिनल लगा दोगे, डेफिनिट कार्डिनल न्यूमरल ADJECTIVE. अगर आ गया ये फर्स्ट सेकंड वाला तो क्या करोगे, डेफिनिट ऑर्डिनल न्यूमरल ADJECTIVE. अगर आ गया सिंगल डबल वाला तो क्या करोगे, डेफिनिट मल्टीप्लिकेटिव न्यूमरल ADJECTIVE. यानी कि आपको ADJECTIVE ऑफ नंबर के बारे में पता चल गया कि किसके बारे में बताता है, संख्या के बारे में बताता है। संख्या फिक्स भी हो सकती है, यहाँ पे फिक्स है, इसको हमने डेफिनिट न्यूमरल ADJECTIVE बोल दिया। डेफिनिट न्यूमरल ADJECTIVE के आगे तीन पार्ट्स हैं, कार्डिनल, ऑर्डिनल और मल्टीप्लिकेशन। अगर कार्डिनल आता है तो डेफिनेट के बाद कार्डिनल लगा दो, ऑर्डिनल है तो ऑर्डिनल लगा दो, और मल्टीप्लिकेशन है तो मल्टीप्लिकेशन लगा दो। इस प्रकार से हमने ADJECTIVE ऑफ नंबर का देख लिया कि इसमें संख्या के बारे में पता चलता है। इसकी डेफिनेशन देख लो, an adjective that tells how many of something there is. भाई कोई चीज कितनी है, लेकिन किसमें, संख्या में।
इसमें नंबर में। और इस ADJECTIVE ऑफ नंबर का जो तीसरा ADJECTIVE ऑफ नंबर कर रहे हैं, इसका हमने पहला पार्ट तो कर दिया डेफिनिट NUMERAL ADJECTIVE। अब दूसरा करेंगे, दूसरा कौन सा है? Indefinite, uh, NUMERAL ADJECTIVE। Indefinite कैसे हो जाएगा? मैंने आपको बताया था, मैं यहाँ पर आई हैव टू ब्रदर्स की जगह सम ब्रदर्स कर दूं, सम गर्ल्स कर दूं, ठीक है। तो इस प्रकार से अब हम करते हैं INDEFINITE ADJECTIVE OF NUMBER। जो ADJECTIVE OF NUMBER है, इसका पहला पार्ट जो हमने अभी किया है definite ADJECTIVE, uh, definite NUMERAL ADJECTIVE, definite NUMERAL ADJECTIVE। तो इसके बारे में ये कब नहीं होता, ऐसी सिचुएशन भी तो हो सकती है कि वहां पे नंबर तो आ गया वन टू थ्री, आप उसको समझ लो कि ये तो ADJECTIVE है। ADJECTIVE तो नाउन और प्रोनाउन की QUALITY बताएगा। अब कई बार ऐसा होता है कि वन टू थ्री ये जो फिक्स संख्या है ये QUALITY ना बताए, तो ऐसा ध्यान हमेशा आपको रखना है। ये देख लीजिए example, she won race by two. अब ये क्या है, ये भी हो सकता था सी वॉन बाय टू, वह दो नंबर से जीती। अब क्या जीती ये है भाई, क्या जीती, रेस जीती। तो ये जो टू है ये रेस की QUALITY नहीं बता रहा है, ये तो नंबर बता रहा है कि भाई दो नंबर से जीत गई। दूसरा एग्जांपल देख लीजिए, ही गोट टायर्ड आफ्टर ट्वेल्व, वह बारह बजे के बाद थक जाता है। तो ये बारह जो है वो ही की QUALITY थोड़े बता रहा है प्रोनाउन की, ये तो बता रहा है कि भाई बारह जैसे बजते हैं उसके बाद वो थक जाता है। तो यहां पर टू और ट्वेल्व आपने देखना है कि QUALITY बता रहे हैं कि नहीं बता रहे हैं। ADJECTIVE तभी होगा, ADJECTIVE OF NUMBER तभी बनेगा। तो ये ADJECTIVE OF NUMBER नहीं है। और कौन सा? Definite NUMERAL ADJECTIVE OF NUMBER नहीं है। अब एक चीज और देख लीजिए, कई बार दो ADJECTIVE एक साथ आ जाते हैं। देखिए the first five pages are missing, first भी आ गया, फाइव भी आ गया, यहाँ पे कार्डिनल भी आ गया और ऑर्डिनल भी। तो आपने हमेशा ध्यान रखना है। दूसरा सेंटेंस देखिए, the five first pages are missing, आपने हमेशा ध्यान रखना है कि पहले हमेशा ऑर्डिनल नंबर ही आएगा। अगर दो ADJECTIVE एक साथ आ जाए, यहां पे दो एक साथ आ गए, तो पहले ऑर्डिनल ही आएगा, उसके बाद कार्डिनल आएगा। कई बार कॉम्पिटिटिव एग्जाम से पूछ लेते हैं कहां पे मिस्टेक है, तो ये दूसरा सेंटेंस गलत है, द फाइव फर्स्ट ये गलत है, बिल्कुल रॉन्ग है, ये सही है। तो हमने देख लिया कि डेफिनिट NUMERAL ADJECTIVE जो है उसमें जो ADJECTIVE OF NUMBER का एक पार्ट है उसमें हमने पहचान कैसे करनी है और अगर डबल ADJECTIVE आ जाए तो उसको कैसे देखना है। अब इसका करते हैं दूसरा पार्ट जो INDEFINITE ADJECTIVE है। दूसरा जो पार्ट ADJECTIVE OF NUMBER का है वो है INDEFINITE ADJECTIVE of number या फिर NUMERAL ADJECTIVE, आप कुछ भी लिख सकते हैं, या तो INDEFINITE NUMERAL ADJECTIVE या फिर INDEFINITE ADJECTIVE of number, यानी कि नंबर की बात है जिसको हम काउंट कर सकते हैं। सबसे बड़ी पहचान इस ADJECTIVE की यही है कि इसमें जो भी नाउन होगा वो काउंटेबल होगा, उसको हम काउंट कर सकते हैं। डेफिनिट में फिक्स होगा 2 3 4 5 1 2 या फर्स्ट सेकंड, और इसमें इंडेफिनिट होगा लेकिन काउंट हम जरूर कर पाएंगे। टू ब्रदर्स, टू डेफिनिट है और ब्रदर्स को हम काउंट कर सकते हैं 1 2, लेकिन इसमें इंडेफिनिट अनिश्चित है। ऑल मैन, सभी आदमी मोर्टल हैं, ऑल कितने भाई पता नहीं है, काउंटिंग नहीं है, काउंट नहीं कर सकते कि कितने हैं, लेकिन काउंटेबल हैं, मैन को काउंट किया जा सकता है। चार आदमी को आप खड़ा कर दो 1 2 3 4 5 काउंट कर सकते हैं, लेकिन यहाँ जो सिचुएशन दी है कि भाई ये ऑल मैन, इनको नहीं काउंट कर सकते हम, यानी कि इंडेफिनिट है, पता नहीं कितने। सम बॉयज आर अब्सेंट, कुछ बॉयज अब्सेंट हैं, कुछ हैं, पता नहीं 2 4 6 8 10 कितने, काउंट तो कर सकते हैं उनको अगर पता चल जाए 1 2 3 4 5 करके, लेकिन कितने हैं ये नहीं पता। तो सम बॉयज, बॉयज को कौन क्वालिफाई कर रहा है? सम, मैन को all. I have a few books, मेरे पास कुछ किताबें हैं, कितनी है किताबों को काउंट कर सकते हैं लेकिन कितनी है ये नहीं पता, 5 10 20 कितनी है। शी हैज मैनी बुक्स, उसके पास मैनी बुक्स, अनेक किताबें हैं, अब अनेक कितनी है ये नहीं पता है, लेकिन नंबर है इसमें, इसको काउंट कर सकते हैं। इसकी सबसे बड़ी पहचान यही है कि जो नाउन होगा जिसकी विशेषता बताई जाएगी वो काउंटेबल होगा, उसको काउंट कर सकते हैं। आगे शी हैज इनफ फ्रेंड्स, उसके पास पर्याप्त मात्रा में फ्रेंड्स हैं, अब फ्रेंड्स को तो काउंट किया जा सकता है। मोहन हैज फ्यू एनिमीज, अब यहाँ एनिमीज की बात की गई है, तो ये जो वर्ड्स हैं all, some, few, many, enough, certain, several, no, several, I have several friends, मेरे कई मित्र हैं, काउंट कर सकते हैं लेकिन इनडेफिनिट है, यहाँ पे अनिश्चित, यहाँ पे क्या दिखा रहा है कि संख्या तो है लेकिन संख्या कैसी है, वो अनिश्चित संख्या है। और डेफिनेट में क्या था, मैं यहाँ सम बॉयज के लिए 2 कर दूं, 2 बॉयज, तो क्या हो जाएगा, ये निश्चित है, ये डेफिनेट है। तो इस प्रकार से हमने देखा कि ADJECTIVE of number संख्या का बोध कराता है और वह किसी नाउन की संख्या के बारे में बताता है। ये बात अलग है कि ADJECTIVE of number भी दो टाइप्स के होते हैं, DEFINITE ADJECTIVE of number और दूसरा INDEFINITE ADJECTIVE of number या फिर INDEFINITE NUMERAL ADJECTIVE। और डेफिनिट के भी आगे हमने पार्ट्स कर लिए, कार्डिनल, ऑर्डिनल और मल्टीप्लिकेशन। आइए करते हैं next type of ADJECTIVE।
आइए अब हम करते हैं ADJECTIVE ऑफ QUANTITY. QUANTITY का मतलब क्या होता है? QUANTITY का मतलब होता है मात्रा, परिमाण, जिसे हम मात्रा के तौर पर आंक सकें कि जग में थोड़ा सा पानी है, मतलब माप सकते हो कि थोड़ा सा है, पानी को काउंट नहीं कर सकते। मतलब हमने ADJECTIVE ऑफ QUANTITY में यह देखना है कि हम अगर किसी चीज को काउंट कर सकते हैं फिर तो क्या हो गया, ADJECTIVE ऑफ NUMBER हो गया, संख्या, जिसको हम काउंट कर सकते हैं 1 2 3, या फिर जिसे काउंट कर सकते हैं लेकिन वहां पर उसका DEFINITE NUMBER नहीं है, INDEFINITE है। जैसे I have many friends, many आ गया लेकिन गिन नहीं सकते भी कितने फ्रेंड्स हैं, लेकिन काउंट कर सकते हैं उनको, फ्रेंड्स को काउंट किया जा सकता है लेकिन INDEFINITE है कि भी कितने हैं। यहां पर क्या है, यहां पर मात्रा को देख सकते हैं, मात्रा को आंक सकते हैं, उसको काउंट नहीं कर सकते। यानी कि ADJECTIVE ऑफ NUMBER में काउंटेबल नाउन होता है और इसमें कौन सा होता है, अनकाउंटेबल, जिसको हम काउंट ना कर सके। ये फर्क है ADJECTIVE ऑफ QUANTITY और ADJECTIVE ऑफ NUMBER में। आइए देखते हैं कैसे। इज देयर एनी वाटर, किसी क्वेश्चन पूछ रहे हैं, क्या वहां थोड़ा सा पानी है। एनी का प्रयोग आप ADJECTIVE ऑफ QUANTITY में करोगे लेकिन हमेशा इंटेरोगेटिव में या नेगेटिव में ही करोगे, या तो इंटेरोगेटिव में या नेगेटिव में। Is it clear? Is there any water? He drank some coffee. उसने कॉफी क्या है, नाउन है, और कॉफी को हम गिन सकते हैं, 1 कॉफी, 2 कॉफी, 3 कॉफी, कैसे गिन सकते हैं? कॉफी तो लिक्विड है, कैसे गिना जा सकता है? कप को गिन सकते हैं अगर कप में कॉफी है कि एक कप कॉफी, 2 कप कॉफी, लेकिन कॉफी को काउंट नहीं कर सकते, पानी को काउंट नहीं कर सकते। तो कहने का अभिप्राय क्या है कि जो नाउन जिसको हम काउंट ना कर सकें और उसको कोई वर्ड क्वालिफाई कर रहा हो तो वह वर्ड क्या कहलाता है, ADJECTIVE ऑफ QUANTITY. तो यहाँ एनी क्या है, ADJECTIVE ऑफ QUANTITY। सम क्या है, ADJECTIVE ऑफ QUANTITY। यही सम क्या बन सकता है, ADJECTIVE ऑफ NUMBER बन सकता है। I have some markers, मेरे पास कुछ मार्कर है, मार्कर को काउंट कर सकते हैं। तो यही वर्ड जो सम है यही ADJECTIVE ऑफ NUMBER भी बन सकता है। लेकिन देखना क्या है कि इसके बाद जो वर्ड है, जो नाउन है जिसको ये क्वालिफाई कर रहा है वह क्या है, क्या हम उसको काउंट कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। I haven't enough time, अब टाइम का मतलब समय की मात्रा, उसको हम काउंट नहीं कर सकते, एक टाइम, दो टाइम, तीन टाइम नहीं कर सकते। अगर मैं लिख देता हूँ I haven't enough friends, फिर काउंट कर सकते हैं, ADJECTIVE ऑफ नंबर हो जाएगा। तो इनफ क्या है, ADJECTIVE of quantity. There is a little water in the jug, भाई जग में थोड़ा पानी है, पानी है। वाटर को क्वालिफाई कर रहा है कौन, अ लिटिल। अ लिटिल क्या हो गया, सॉरी लिटिल क्या हो गया, ADJECTIVE of quantity. The cat drank the little milk I had. अब यहाँ मिल्क क्या है उसको हम काउंट नहीं कर सकते, केवल उसकी मात्रा है, परिमाण है, मापा जा सकता है। लीटर में माप लो, मीटर में माप लो, कपड़ा है मीटर में मापा जा सकता है, लेकिन गिना नहीं जा सकता। तो यहाँ पे क्या हो गया, मिल्क को क्या कर रहे हैं, लिटिल इसको क्या कर रहा है, क्वालिफाई कर रहा है, ये क्या हो गया, ADJECTIVE ऑफ quantity. आगे देखिए, शी हैड मच ब्रेवरी, बहादुरी है, काफी काफी बहादुरी है, कितनी है ये नहीं हम गिन सकते। She ate no bread, she has no friends, ठीक है, उसका कोई मित्र नहीं है, शी हैज नो फ्रेंड, कोई मित्र नहीं है, मित्र को काउंट कर सकते हैं, फिर तो यही नो ADJECTIVE ऑफ नंबर हो जाता, लेकिन यहाँ पर she ate no bread, bread को कैसे काउंट करोगे, तो यहाँ पर क्या है, ये ADJECTIVE ऑफ quantity हो गया। और एक सेंटेंस पहले इधर का सेंटेंस देख लीजिए, शी हैड मच राइस, उसके पास, अ, काफी मात्रा में राइस है। He had sufficient food, food को क्वालिफाई कर रहा है सफिशिएंट, तो सफिशिएंट ADJECTIVE ऑफ quantity हो गया, फूड को हम माप नहीं सकते। इस प्रकार से जो वर्ड्स इसमें ADJECTIVE ऑफ quantity है उनको देख लीजिए। मच, आपका मच ADJECTIVE ऑफ quantity हो गया, आपका नो ADJECTIVE ऑफ quantity हो गया, any, some, enough, little, little, sufficient, much, ये वर्ड्स ये सारे क्या हैं, ADJECTIVE ऑफ quantity है, क्योंकि ये quantity के बारे में बताते हैं। एक सेंटेंस आपने ध्यान रख-, देखना है इसमें कि जो इनफ वर्ड है, यहाँ पे मैंने इसको कर दिया है ADJECTIVE ऑफ quantity, आपने ध्यान रखना है अगर इनफ वर्ड नाउन से पहले आएगा, टाइम क्या है, नाउन है, नाउन से पहले आएगा फिर क्या होगा, ADJECTIVE ऑफ quantity. लेकिन अगर ADJECTIVE के बाद आएगा, काइंड क्या है, ADJECTIVE, अगर इनफ ADJECTIVE के बाद आएगा तो यहां पर यह होगा एडवर्ब। ये बात आपने ध्यान रखनी है कि अगर इनफ किससे पहले आता है, नाउन से पहले आता है, तो इनफ क्या होता है, ADJECTIVE होता है। और अगर यही इनफ ADJECTIVE के बाद आएगा तो ये एडवर्ब होता है। केवल इनफ के बारे में आपने इतनी बात ध्यान रखनी है। I hope कि आपको ये ADJECTIVE ऑफ quantity अच्छे से क्लियर हो गया होगा।
आइए करते हैं बहुत ही इंटरेस्टिंग ADJECTIVE जिसका नाम है डेमोन्स्ट्रेटिव ADJECTIVE. मैं आपको ये मार्कर दिखा रहा हूं, ये मैं डेमोन्स्ट्रेट कर रहा हूं, इसकी ओर संकेत कर रहा हूं। तो डेमोन्स्ट्रेटिव ADJECTIVE को हम बोलते हैं संकेतवाचक विशेषण। जब किसी चीज की ओर इंडिकेट किया जाए, उसकी तरफ पॉइंट किया जाए, टू पॉइंट एट समथिंग, किसी चीज की ओर इशारा किया जाए, तो समझ लो जिस वर्ड के द्वारा हमें यह पता चलता है कि हम इस वर्ड से किसी चीज की ओर इशारा कर रहे हैं, वह वर्ड क्या होता है? डेमोन्स्ट्रेटिव ADJECTIVE. अब देख लीजिए कैसे। This pen is mine, ये पेन है, this, this pen is mine, यह है पेन, ये वाला पेन, यह पेन मेरा है। तो यहां क्या है, ये नाउन। नाउन से पहले क्या है, एक वर्ड है दिस। ये दिस किसको आइडेंटिफाई कर रहा है? पेन को। पेन के बारे में बता रहा है, पेन को इंडिकेट कर रहा है कि ये वाला पेन is mine. तो दिस क्या हो गया? डेमोन्स्ट्रेटिव ADJECTIVE. This की एक खास बात है कि ये नजदीक की चीज के लिए प्रयोग किया जाता है। किस लिए? नियर के लिए। कोई चीज नियर हो, एक तो पास में हो और एक क्या हो, सिंगल हो। तो पेन क्या है? सिंगल है और पेन मेरे पास में है। This, this pen is mine. उसके बाद that book is hers, कोई बुक रखी है वहां पे दूर, that book is hers. तो यहां पर दैट का प्रयोग होता है एक तो फार, दूर की चीज के लिए, और एक किसी दूर रखी वस्तु को जब हम इंडिकेट करते हैं और सिंगुलर के लिए, यानी कि दैट का प्रयोग और दिस का प्रयोग दोनों का सिंगुलर के लिए होता है। बस फर्क क्या है कि दिस का प्रयोग नजदीक की चीज के लिए और दैट का प्रयोग दूर की चीज के लिए। तो दैट भी क्या हो गया? डेमोन्स्ट्रेटिव ADJECTIVE. किसको इंडिकेट कर रहा है? बुक को। इसके बाद है these pens, these माने ज्यादा, दिस का क्या हो गया? These. Pen का क्या हो गया? पेन्स। अब पेन्स हो गए ज्यादा। अब जो हमारे पास ज्यादा पेन हो, सपोज करो मेरे पास तीन पेन हो रहा है मेरे हाथ में, तो कहूंगा these pens, these pens are yours या माइन, कि ये पेन तुम्हारे हैं या मेरे हैं, इंडिकेट कर रहे हैं। तो दीज का प्रयोग एक तो नियर के लिए और एक प्लूरल की चीजों के लिए। प्लूरल क्या होता है? ज्यादा चीजों के लिए। तो दिस का, दीज का प्रयोग ज्यादा चीजों के लिए, दिस का सिंगल चीज के लिए, और दैट का सिंगल चीज के लिए, दूर के लिए, दिस का नजदीक के लिए और सिंगल के लिए। ऐसे ही दूर की वस्तुओं के लिए जो ज्यादा चीजें हों, दोज, वहां पर कुछ किताबें रखी हैं दूर, तो क्या ले, those books, वे किताबें, आर हिज, वे किताबें उसकी हैं। तो यहां पर दोज क्या हो गया? एक तो फार यानी कि दूर की चीजों के लिए और प्लूरल के लिए इसको हम प्रयोग करते हैं। एक बात ध्यान रखनी है, ADJECTIVE तभी होगा, ADJECTIVE तभी माना जाएगा जब ये वर्ड्स नाउन के ठीक पहले होंगे। अगर ये वर्ड्स नाउन के ठीक पहले ना हों तो क्या होगा? आपने अगर प्रोनाउन का वीडियो नहीं देखा है तो उसे जरूर देखें, उसमें यह चीज डिटेल में बताई हुई है, फिर भी हल्का सा एक्सप्लेन कर देता हूं। This is my pen. अब यहां पर दिस क्या है? अब यहां पर this demonstrative ADJECTIVE नहीं है, यहां पर this pronoun है। यहां पर क्या है? प्रोनाउन है। प्रोनाउन क्या होता है? जो किसी नाउन के प्लेस पे यूज किया जाए। This is my pen, यह मेरा पेन है। तो आपने ध्यान रखना है, अगर this, that, these और those noun के साथ ही आए, नाउन के साथ ही आए तो डेमोन्स्ट्रेटिव ADJECTIVE, और अगर नाउन के साथ ना आए, नाउन से अलग आए तो क्या होंगे? डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन, क्योंकि डेमोन्स्ट्रेट तो कर ही रहे हैं कि this is my pen, demonstrate तो उसको कर ही रहे हैं। दिस की जगह आप दैट लगा लो, that is my pen. तो ये दिस और दैट ये भी किसी चीज को इंडिकेट ही कर रहे हैं। This, this is my pen, बस फर्क सिर्फ क्या है कि इनके साथ क्या है, नाउन नहीं है। अब नाउन यहां पे आ गया पेन, इसके साथ क्या है, माई। तो माई क्या है? माई ADJECTIVE है, और कौन सा ADJECTIVE है ये आइए हम करते हैं अगले ADJECTIVE में। तो क्या देखिए यहां पर क्या डेफिनेशन बनती है इसकी, an ADJECTIVE that identifies a noun और प्रोनाउन, जो किसी नाउन या प्रोनाउन को आइडेंटिफाई करता है। यहां पर ये प्रोनाउन को आइडेंटिफाई कर रहा है और ये बताता है कि वो नज़दीक है या दूर है, कोई चीज़ नज़दीक है कि दूर है। वो हमने देख ही लिया कि दिस से हमें नज़दीक का, दैट से दूर का, और सिंगुलर का, दीज और दोज से, दीज से नज़दीक का और दोज से दूर का, और प्लूरल नाउन के बारे में हमें पता चलता है। आइए करते हैं इसके बाद पोजेसिव ADJECTIVE। आइए करते हैं पोजेसिव ADJECTIVE। पोजेसिव क्या होता है? पोजेशन होना, अधिकार होना, किसी चीज को अपना कहना कि ये चीज मुझसे बिलोंग करती है या आपसे बिलोंग करती है या किसी और से बिलोंग करती है। यानी कि पोजेशन से हमारा मतलब है किसी चीज को प्रेशर डाल के कहना this is my pen, this is my, my pen. तो यहां पर देखिए अगर इसकी डेफिनेशन देखी जाए, an ADJECTIVE that modifies a noun by identifying who has ownership, ownership मालिक कौन है, और पोजेशन ऑफ it, कि जो चीज है इसका पोजेशन, इसके ऊपर अधिकार या इसका मालिकाना हक किसका है। एक ऐसे नाउन के बारे में बताती है। क्या करती है? एक नाउन को मॉडिफाई करती है और बताती है कि इस नाउन के ऊपर किसका अधिकार है। देखिए एग्जांपल से, this is my pen, pen क्या है? वो नाउन है।
और माई एक ऐसा वर्ड है जो ये मॉडिफाई करता है, ये बताता है कि इस पेन के ऊपर मेरा अधिकार है। तो माई क्या है? ADJECTIVE है, क्योंकि ADJECTIVE किसी नाउन या प्रोनाउन को क्वालिफाई करता है और नाउन से पहले आता है। तो माई क्या हो गया? Possessive adjective. I lost her bag, मैंने उसका बैग खो दिया, यानी कि उससे जो संबंध रखता था बैग उसको खो दिया। बैग क्या है? नाउन, और हर क्या हो गया? Possessive adjective. उसके बाद है your house, घर किसका है? योर। अब हाउस क्या है? नाउन, और इसको मॉडिफाई कौन कर रहा है? योर। तो योर क्या हो गया यहां पर? Possessive adjective. Their school, school को मॉडिफाई कौन कर रहा है? देयर, कि भाई उनका स्कूल है, उनसे संबंध रखता है। तो स्कूल यहाँ पे नाउन हो गया, और नाउन पे ओनरशिप या पोजेशन कौन सा वर्ड दिखा रहा है? देयर। तो यहाँ पर जो ये वर्ड्स हैं माई, हर, या योर और देयर, ये सब क्या है? ये पजेसिव ADJECTIVE है। ध्यान रखना है, ये पजेसिव ADJECTIVE हमेशा किससे पहले आएंगे? नाउन से पहले ही आएंगे। आपको प्रोनाउन में मैंने बताया था कि पर्सन को कैसे करते हैं, ये subjective, I, my, me, we, our, us, you, your, you, she, her, her, he, his, him, they, their, them. तो यहां पर जो ये वाली लाइन है ये है सब्जेक्टिव, इसका हम सब्जेक्ट में ही यूज कर सकते हैं, इसको बोलते हैं सब्जेक्टिव पर्सन। ये जो बीच वाली है ये है पजेसिव। तो आपने ध्यान रखना है my, our, your, her, his, their, इन्हीं का यूज पजेसिव ADJECTIVE में हो सकता है। तो ये बीच का क्या हो गया? ये हो गया पजेसिव, यानी कि पजेसिव केस हो गया। ये पजेसिव केस में ही इनका यूज हो सकता है और पजेसिव ADJECTIVE में हम इनका प्रयोग कर सकते हैं। इसके बाद me, us, you, her, him, them, ये है ऑब्जेक्टिव केस, इनका प्रयोग ऑब्जेक्टिव केस में ही हो सकता है। लेकिन आपने ध्यान रखना है, हम बात कर रहे हैं ADJECTIVE की और पजेसिव ADJECTIVE की, तो पजेसिव ADJECTIVE में केवल पजेसिव केस वाले पर्सन ही आ सकते हैं और वो हमेशा नाउन से पहले आएंगे। आइए करते हैं अगला ADJECTIVE, interrogative adjective. Interrogative, interrogate करना, पुलिस क्या करती है? क्रिमिनल से इंटेरोगेट करती है, सवाल पूछती है। तो जिस ADJECTIVE से हमें यह पता चले कि सवाल पूछा जा रहा है, क्वेश्चन पुट किया जा रहा है, वह ADJECTIVE कौन सा होता है? INTERROGATIVE ADJECTIVE। देखिए, an adjective that modifies a noun और प्रोनाउन, एक नाउन या प्रोनाउन को मॉडिफाई करता है in order to ask a question, एक क्वेश्चन पूछने के लिए, क्वेश्चन पूछता है उनके बारे में, नाउन के या प्रोनाउन के बारे में। कैसे?
Which pen is mine, pen रखे हैं, उनमें से पूछा जा रहा है विच पेन इज माइन, भाई कौन सा पेन मेरा है, यानी कि पेन को मॉडिफाई कर रहा है, पेन के बारे में पूछा जा रहा है, तो पेन क्या है, नाउन, नाउन के बारे में कौन सा वर्ड पूछ रहा है, विच, और क्वेश्चन पूछ रहा है, इंटेरोगेट कर रहा है। साइन ऑफ इंटेरोगेशन इसकी सबसे बड़ी पहचान है क्या भाई, INTERROGATIVE ADJECTIVE में क्या आएगा, साइन ऑफ इंटेरोगेशन जरूर होगा। और यहां पे किसको, नाउन को मॉडिफाई कर रहा है। हुज बुक इज दिस, कोई बुक है, ये बुक किसकी है, हुज बुक, किसकी बुक, तो बुक क्या है, उसको मॉडिफाई कर रहा है हुज वर्ड। उसके बाद what papers do you read, क्या पेपर पढ़ते हो, तो यहां पेपर्स को कौन मॉडिफाई कर रहा है, व्हाट। ध्यान रखना है what, whose और विच, ये जो INTERROGATIVE ADJECTIVE हैं इनके साथ ही नाउन आएगा। अगर इनके साथ नाउन नहीं है फिर ये ADJECTIVE नहीं है, ये बात ध्यान रखनी है। सबसे पहली पहचान तो ये कि क्वेश्चन मार्क होगा। क्वेश्चन मार्क के बाद देखना कि विच, हुज और व्हाट इनके साथ ही है क्या नाउन, साथ ही है तो INTERROGATIVE ADJECTIVE है। और अगर नाउन इनके साथ नहीं है, which is your pen, which के साथ तो है ही नहीं noun. Whose is this book, whose के साथ नाउन नहीं है। What is your name, इसके साथ नाउन नहीं है। तो ये फिर क्या हो जाते हैं, प्रोनाउन की वीडियो बड़े ध्यान से देखना, उसमें बताया गया है कि ये क्या हो जाते हैं, ये प्रोनाउन हो जाते हैं। और प्रोनाउन कौन से, इंटेरोगेटिव प्रोनाउन। लेकिन अगर इनके साथ नाउन है तो INTERROGATIVE ADJECTIVE, इनके साथ नाउन नहीं है तो इंटेरोगेटिव प्रोनाउन ये बन जाते हैं। तो ये डिफरेंस आपने जरूर देखना है और क्वेश्चन मार्क दोनों में जरूर होगा। I hope के INTERROGATIVE ADJECTIVE आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। EXCLAMATORY ADJECTIVE, शायद आप पहली बार इसके बारे में सुन रहे होंगे, लेकिन ये भी एक प्रकार का ADJECTIVE होता है। एक्सक्लामेशन, एक साइन आपने देखा होगा, ये जो साइन है यह है साइन ऑफ एक्सक्लामेशन, और जिस सेंटेंस के पीछे ये साइन आ जाता है उसको बोलते हैं एक्सक्लामेटरी सेंटेंस, और इसको बोलते हैं साइन ऑफ एक्सक्लामेशन। और ये what a scene, ये पूरा का पूरा जो सेंटेंस है वो एक्सक्लामेटरी सेंटेंस है। एक्सक्लामेशन का मतलब क्या होता है, जब आपके अंदर सडन एकदम से कोई फीलिंग आ जाए, आप कोई मूवी देख रहे हैं, एक हॉरिबल सीन आ जाए, आप डर जाए एकदम से, what a horrible scene. आपको कोई सुंदर सा सीन दिख जाए, what a scene, what a beautiful scenery, आप एकदम से चिल्ला उठते हैं, आप एकदम से अपनी फीलिंग को बाहर निकालते हैं। तो it shows sudden strong emotion, एकदम से जो इमोशन उभरती है उसको ये दिखाता है। और जो वर्ड इसके बारे में बताता है उस वर्ड को क्या बोलते हैं, EXCLAMATORY ADJECTIVE. देखिए what a scene, scene के बारे में बताया जा रहा है। नाउन के ऊपर जो नाउन है उसके ऊपर ये प्रेशर डालता है, उसके बारे में बताता है। What a scene, scene के बारे में बताता है क्या, क्या सीन है, क्या दृश्य है। तो जो व्हाट है, अभी पिछले में क्या था, INTERROGATIVE ADJECTIVE। जब क्वेश्चन मार्क होगा तो इंटेरोगेशन का काम करेगा, और यहाँ पर किसका काम कर रहा है, EXCLAMATORY ADJECTIVE का। तो व्हाट यहाँ पे क्या है, EXCLAMATORY ADJECTIVE हो गया। Such a nice diary, diary के बारे में बता रहे हैं कि इतनी सुंदर डायरी, कितनी भाई, इतनी सुंदर, यानी कि उस फीलिंग को हम एक्सप्रेस ही नहीं कर सकते कि कितनी। तो सच जो वर्ड है इस सेंटेंस में जिसमें साइन ऑफ एक्सक्लेमेशन पीछे आ गया है, सच EXCLAMATORY ADJECTIVE है। How foolish I am, कोई गलत काम हो गया आपसे और आपको अरे मैं भी कितना मूर्ख हूं, अपने आप से ये बात निकल के आती है। तो हाउ किसके बारे में बता रहा है, फूलिश के बारे में, कि कितना मूर्ख, मूर्ख, मूर्ख कितना भाई, कितना, उसका कोई वो तो है नहीं कोई मापदंड, लेकिन साइन ऑफ एक्सक्लेमेशन के होने की वजह से EXCLAMATORY ADJECTIVE है। व्हाट के बारे में आपको बता दिया, what a blessing, किसने कोई आशीर्वाद दे दिया कि जाओ तुम अब उड़ सकते हो, तुम्हारी इच्छा सब पूरी होंगी, जो बोल दोगे वही पूरा होगा, what a blessing. अगर what a scenery, तो यहाँ पर EXCLAMATORY ADJECTIVE वही है, ध्यान रखना है इसकी पहचान क्या है कि लास्ट में साइन ऑफ एक्सक्लेमेशन इसमें होता है। और अगर क्वेश्चन मार्क है तो फिर वो इंटेरोगेटिव ADJECTIVE भी हो सकता है, इंटेरोगेटिव प्रोनाउन भी हो सकता है। एक और ADJECTIVE जिसका नाम शायद आपने पहली बार ही सुना होगा, नाउन ADJECTIVE, या इसे एडजेक्टिवल नाउन भी कहते हैं या मॉडिफायर नाउन भी कहते हैं। इसे मॉडिफायर नाउन क्यों कहा जाता है, या फिर एडजेक्टिवल नाउन या फिर नाउन ADJECTIVE क्यों इसका नाम पड़ा? इसका नाम इसलिए ये पड़ा क्योंकि इसमें एक नाउन ही दूसरे नाउन के बारे में डिस्क्राइब करता है, एक नाउन ही दूसरे नाउन के लिए ADJECTIVE का काम करता है। हम एक नाउन को ADJECTIVE के तौर पर भी यूज कर सकते हैं। कैसे? Karnal is my home district. भाई डिस्ट्रिक्ट तो है लेकिन कैसा डिस्ट्रिक्ट है, बिग है, शॉर्ट है, लेकिन यहाँ पे क्या होम डिस्ट्रिक्ट। अब होम क्या है, नाउन है।
डिस्ट्रिक्ट क्या है? नाउन है। लेकिन डिस्ट्रिक्ट से पहले होम लगने की वजह से अब होम नाउन नहीं रहा। अब ये क्या बन गया? अब ये ADJECTIVE बन गया। क्या बन गया? ADJECTIVE. ये नाउन नहीं रहा। मतलब कि एक नाउन दूसरे नाउन को जब क्वालिफाई करता है, जब उसके बारे में बताता है, तो वो ADJECTIVE कहलाता है और उसको बोलते हैं नाउन ADJECTIVE या फिर एडजेक्टिवल नाउन। अब आगे दूसरा एग्जांपल देखिए, she has a race car. उसके पास एक कार है। कैसी कार है? रेस कार है। रेस क्या है? रेस भी नाउन है, और रेस का यूज तो आप वर्ब के तौर पर भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर क्या है, रेस भी ADJECTIVE का काम कर रहा है, क्योंकि रेस एक दूसरे प्रोना सॉरी नाउन को क्या कर रहा है, डिफाइन कर रहा है, इसके बारे में बता रहा है। एक नाउन दूसरे नाउन को क्या कर रहा है, डिस्क्राइब कर रहा है। आ रेस हॉर्स, अब रेस हॉर्स, अब हॉर्स क्या है, नाउन है। रेस क्या है, नाउन है। तो ये रेस भी क्या होगा यहाँ पर, ADJECTIVE हो गया। बस सिंपल सी बात है, जब एक नाउन से पहले दूसरा नाउन आकर के उस नाउन को डिस्क्राइब करे, उसकी विशेषता बताए कि हॉर्स तो है लेकिन कैसा कैसा हॉर्स है, दौड़ने वाला, ठीक है। Is a horse, अब देखो पूरा सेंटेंस देख लो, a race horse is a horse. एक रेस हॉर्स कौन सा हॉर्स होता है, that runs in races. अब यहाँ रेस क्या है, नाउन है, लेकिन यहाँ रेस क्या है, ADJECTIVE है। जब एक आ, उसको नाउन को कोई दूसरा नाउन क्या कर रहा है, डिस्क्राइब कर रहा है। I drink lemon tea daily, मैं डेली लेमन टी पीता हूँ। लेमन क्या है, नाउन है। टी क्या है, नाउन है। इसलिए लेमन क्या हो गया यहाँ पर, ADJECTIVE हो गया। है तो ये नाउन, लेकिन ये इसको डिस्क्राइब कर रहा है। मैं यहाँ पर हॉट टी भी लिख सकता था, हॉट टी, लेकिन हॉट सबसे पहला ADJECTIVE क्या था, ADJECTIVE ऑफ QUALITY, जो QUALITY के बारे में बताता है, गर्म है, ठंडा है, मोटा है, छोटा है, आकार कैसा है, शेप, टेस्ट, इसके बारे में बताता है। तो यहाँ पे हॉट क्या है, ADJECTIVE ऑफ QUALITY, लेकिन लेमन क्या बन गया, नाउन ADJECTIVE. इसके बाद England football team coach has come, coach क्या है, नाउन है। नाउन को ये पूरा का पूरा इंग्लैंड फुटबॉल टीम पूरा का पूरा ही इसके लिए एक ADJECTIVE का काम कर रहा है। इंग्लैंड भी नाउन है, फुटबॉल भी नाउन है, टीम भी नाउन है। अगर यहाँ तक ये मैं इसको कट कर दूं कोच को, England football team has come, तो ये टीम, अब टीम क्या है, ये अब ADJECTIVE नहीं रहा, ये अब वो नाउन हो गया, इसको ये क्वालिफाई कर रहे हैं।
अब ये क्या हो गया? अब टीम यहाँ पे नाउन हो गया और ये क्या हो गया इसका? ADJECTIVE हो गया। अगर मैं कोच को रखूं, फिर यहाँ से लेके सारा क्या हो जाएगा? नाउन ADJECTIVE हो जाएगा। आप अक्सर घरों में यूज करते हैं bath room, bath room, car driver. तो ड्राइवर को क्या है? कार, कार तो नाउन है, लेकिन वहां पर उसके लिए वो ADJECTIVE का काम करती है। कस्टम्स ड्यूटी, स्पोर्ट्स क्लब, यानी क्लब से पहले क्या आ गया? स्पोर्ट्स क्लब। तो इस प्रकार से हमने देखा कि नाउन ADJECTIVE या एडजेक्टिवल नाउन क्या होता है, जब एक नाउन दूसरे नाउन को क्या करता है? डिस्क्राइब करता है। PARTICIPIAL ADJECTIVE। अब PARTICIPIAL ADJECTIVE क्या होता है, इसको जानने से पहले हमें पार्टिसिपल के बारे में पता होना चाहिए कि पार्टिसिपल क्या होता है। एक प्रेजेंट पार्टिसिपल होता है, एक पास्ट पार्टिसिपल होता है। इसके लिए आपको मेरी अलग से वीडियो देखनी पड़ेगी कि पार्टिसिपल्स क्या होते हैं। हल्का सा मैं आपको बता देता हूँ। जिस वर्ब के साथ आईएनजी लग जाए वह प्रेजेंट पार्टिसिपल में यूज हो सकती है। मैंने स्विम वर्ब ले ली, स्विम के साथ मैंने लगा दिया आईएनजी, स्विमिंग। मैंने वर्ब ले ली रन, रन के साथ लगा दिया आईएनजी, रनिंग। यानी कि जिस वर्ब के साथ आईएनजी लग जाए उसको बोलते हैं प्रेजेंट पार्टिसिपल। ओके, अब यहां पर देखिए, he has been swimming in the lake, ये प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का एक सेंटेंस है। इसमें स्विम के साथ आईएनजी लग गया है, he has been swimming in the lake, तो जो स्विमिंग है वो प्रेजेंट पार्टिसिपल है। इसके बाद अगर मैं बात करूं उन वर्ब्स की, जैसे आप क्या करते हो, गिव, गेव, गिवन, ये होगी प्रेजेंट, ये होगी पास्ट, ये होगी पास्ट पार्टिसिपल। आप इसको क्या बोलते हो, प्रेजेंट फर्स्ट फॉर्म बोलते हो आप। आप अक्सर किताबों में देखते होंगे। इसको बोलते हैं आप सेकंड फॉर्म, जो पास्ट की होती है। और ये क्या है, थर्ड फॉर्म, इसको बोलते हैं पार्टिसिपल। और कौन सा पार्टिसिपल, पास्ट पार्टिसिपल। क्या है ये, पास्ट पार्टिसिपल है। तो पास्ट पार्टिसिपल बनाने के दो तरीके हैं। एक तो वर्ब के पीछे ईडी लगा दो, ठीक है, वर्ब के पीछे क्या लग जाएगा, ईडी लग जाएगा। ईडी कैसे, जैसे डिलीट एक वर्ब है, D E L E T E, sorry D E L E T, delete एक वर्ब है, ये फर्स्ट हो गई, इसके बना दिया हमने क्या, डिलीटेड, ये पास्ट हो गई और इसकी थर्ड भी क्या बनेगी? ईडी लगकर ही बनेगी। तो क्या बनेगी? डिलीटेड ही बनेगी। इसकी थर्ड फॉर्म भी क्या होगी? जिसको हम बोलते हैं पास्ट पार्टिसिपल। तो पास्ट पार्टिसिपल बनाने के दो तरीके हैं। एक तो ईडी लग जाएगा, भाई जिसके पीछे ईडी लग गया उसको बोलते हैं रेगुलर पार्टिसिपल। क्या बोलते हैं? रेगुलर पार्टिसिपल। जो ये डिलीट वर्ब है ये एक रेगुलर पार्टिसिपल वर्ब है, और जिसके पीछे ईडी ना लगे कोई और तरीके से बने, जैसे give gave given E N लग गया, यह है इरेगुलर। इसको क्या बोलते हैं? इरेगुलर वर्ब। और ये होगी रेगुलर वर्ब, क्योंकि इसमें रेगुलर के तरीके से, जिसमें ईडी लगता है रेगुलर वर्ब, जिसमें ईडी नहीं लगता अलग तरीके से बनती है, वो क्या बनती है? जैसे flew, F, flow, flew, flown, ठीक है, टेक, टुक, टेकन, अलग तरीके से बनती है, तो वो इरेगुलर और ये क्या होगी? रेगुलर। अब बात आती है हमने क्या करना है, हमने देखना है पार्टिसिपियल ADJECTIVE क्या होता है। अब हमें इन दोनों का पता चल गया कि भाई ये क्या है, कि ईडी लगाने से क्या बनता है और आईएनजी लगाने से क्या बनता है। आईएनजी लगाने से प्रेजेंट पार्टिसिपल बनता है और ईडी लगाने से पास्ट पार्टिसिपल बनता है। लेकिन पार्टिसिपियल ADJECTIVE क्या है? जब ये वर्ब्स जो आईएनजी लगा करके बने या ईडी लगा करके, रेगुलर पार्टिसिपल या इरेगुलर बिना ईडी के बने, जो जिसको आप थर्ड फॉर्म कहते हैं वर्ब की, जब ये किसी नाउन को मॉडिफाई करे, किसी नाउन की आइडेंटिटी बने, किसी नाउन को डिस्क्राइब करे, जैसे he has been swimming in the lake, इसमें तो डिस्क्राइब नहीं कर रही है क्योंकि स्विमिंग के बाद कोई नाउन नहीं है, तो ये क्या है? ये तो भाई सिंपल सी बात है, प्रेजेंट पार्टिसिपल का यूज है। आगे my words had been deleted, अब डिलीटेड इसके आगे भी कोई नाउन नहीं है डिलीटेड के आगे, तो ये भी क्या है? ये पास्ट पार्टिसिपल है, क्योंकि मैंने कहा कि पास्ट पार्टिसिपल में ईडी लगा करके या कुछ और लगा करके जो थर्ड फॉर्म होती है वो बनती है, और प्रेजेंट पार्टिसिपल में आईएनजी। तो ये तो हो गया प्रेजेंट पार्टिसिपल का एग्जांपल, ये हो गया पास्ट पार्टिसिपल का। लेकिन पार्टिसिपियल ADJECTIVE कैसे बनेगा? ही गेस्ड डिलीटेड वर्ड्स। अब डिलीटेड के बाद क्या आ गया? डिलीटेड एक वर्ब थी, ये वर्ब इसकी पास्ट पार्टिसिपल वाली वर्ब है, जैसे हमने यहां देखा। इसके बाद आ गया वर्ड्स। वर्ड्स क्या है? नाउन है। इन नाउन को क्या क्वालिफाई कर रहा है? डिलीटेड। डिलीटेड क्या हो गया आपका? Participial ADJECTIVE. ये जो वर्ड है ये आपका बन गया पार्टिसिपियल ADJECTIVE.
बस आपको ज्ञान होना चाहिए कि भाई प्रेजेंट पार्टिसिपल क्या है और पास्ट पार्टिसिपल क्या है। जब पास्ट पार्टिसिपल और प्रेजेंट पार्टिसिपल की वर्ब्स किसी नाउन को क्वालिफाई करे उसको बोलते हैं पार्टिसिपियल ADJECTIVE. अब आगे देख लीजिए, ही लाइक्स स्विमिंग। अब स्विमिंग का प्रयोग तो यहाँ जिरंड में किया गया है, क्योंकि आपने प्रेजेंट पार्टिसिपल को और जिरंड को कंफ्यूज नहीं होना है, क्योंकि यहाँ पर एक पूरा नाउन है, ही लाइक्स स्विमिंग, वह स्विमिंग पसंद करता है, तो यहाँ पे जिरंड का प्रयोग है। जब आईएनजी लगाने से कोई वर्ब नाउन का काम करे तो उसको जिरंड बोलते हैं। क्या बोलते हैं उसको? G E R U N D. तो ये भी हमारा ADJECTIVE नहीं है। ADJECTIVE कैसे बनेगा? He likes swimming pool. Pool क्या है? नाउन। और नाउन को क्या चीज क्वालिफाई कर रही है? स्विमिंग। तो स्विमिंग क्या है? एक वर्ब है, उसके साथ आईएनजी लग गया, तो ये भी क्या हो गया? पार्टिसिपियल ADJECTIVE. उसके बाद यहाँ देखिए swimming is a good exercise. अब यहाँ पे क्या है? स्विमिंग। अब स्विमिंग एक नाउन का काम कर रहा है। आपको बताया, आपने देखना है जब वो एक नाउन का काम करे। स्विमिंग क्या होती है? तैराकी। तैराकी क्या है? तैराकी। टू स्विम होता है तैरना, स्विमिंग होती है तैराकी। तो तैराकी एक अच्छी एक्सरसाइज है, तो तैराकी ये भी हमारा पार्टिसिपल ADJECTIVE नहीं है। ये कब बनेगा? जब इसके बाद क्या आ जाएगा? नाउन आ जाएगा। आगे देखिए, he fell from the running car. Running car, car क्या है? नाउन है। नाउन से पहले क्या गया? रनिंग। तो रनिंग क्या हो गया आपका? पार्टिसिपियल ADJECTIVE हो गया। रनिंग का प्रयोग बहुत तरीके से कर सकते हो। I am running, मैं दौड़ रहा हूं, वर्ब है। क्या है यहां पर? वर्ब। He is running, वह दौड़ रहा है, वर्ब है। और जब मैं कहता हूं running is a good exercise, फिर क्या हो जाएगा? रनिंग नाउन बन जाएगा। तो अलग-अलग प्रकार से हमने पार्टिसिपियल ADJECTIVE को देख लिया। तो आपने ध्यान रखना है जब आईएनजी वाली किसी वर्ब के बाद, जैसे स्विमिंग है, कोई नाउन आ जाए, और जब ईडी लग करके या किसी और तरीके से गिव गेव गिवन, किसी और तरीके से गिवन आ जाए, गिवन के बाद वर्ड्स आ जाए, तो फिर क्या बनेगा? वो पार्टिसिपियल ADJECTIVE हो जाएगा। I hope आपको ये ADJECTIVE समझ में आ गया होगा। अब चलते हैं नेक्स्ट ADJECTIVE की ओर। DISTRIBUTIVE ADJECTIVE. डिस्ट्रीब्यूट का क्या मतलब होता है? बांटना। इसमें हमारा अभिप्राय प्रत्येक से है कि जैसे हम कह देते हैं कि कक्षा में प्रत्येक बच्चा इस काम को करेगा, यानी क्लास का प्रत्येक बच्चा, सबको काम डिवाइड करना, एक से हमारा अभिप्राय है। जैसे एग्जांपल अगर देखें, each person got lunch. Each person का मतलब है कि जितने भी पर्सन है, हर किसी को, प्रत्येक को क्या मिल गया? लंच मिल गया। आगे every child received a toy. Every child, हर एक बच्चे को क्या मिला? टॉय मिला। अब आप कहोगे जब ईच का मतलब भी प्रत्येक है और एवरी का मतलब भी प्रत्येक है, फिर हम एक ही क्यों नहीं यूज करते?
यहां पर ईच का और एवरी का डिफरेंस समझना बहुत जरूरी है। ईच से हमारा मतलब होता है इंडिविजुअली, एक एक करके, और एवरी से हमारा मतलब है कलेक्टिवली। यानी कि जब हम एवरी का प्रयोग करेंगे तो इसका मतलब है, अगर मैं क्लास की बात कर रहा हूं, every student of the class, इसका मतलब है क्लास की जितनी पूरी की पूरी क्लास को मैं कह रहा हूं, यानी कि मैं उस पूरे के पूरे ग्रुप को ले रहा हूं। और ईच का मतलब प्रत्येक, एक एक करके। एवरी मैंने सबको बोल दिया कि every child will go there, भाई every child will go there मतलब है हर बच्चा जाएगा एक एक करके, सब मतलब अलग अलग नहीं, कलेक्टिवली मैंने बोल दिया कि जाएंगे सारे। और ईच का मतलब है एक एक करके, एक एक करके। तो ईच आप ध्यान रखना कि जब दो या दो से ज्यादा की बात हो तो ईच का आप प्रयोग कर सकते हैं। और एवरी का मतलब है जब दो क्या दो से ज्यादा से भी ज्यादा की बात हो, यानी कलेक्टिवली आप किसी को कह रहे हैं। अब चार आदमी वहां पर बैठे हैं, चारों को आप बोल सकते हैं कि ईच पर्सन, ईच पर्सन भी चारों में से प्रत्येक, और पूरी क्लास बैठी है, बहुत सारा हुजूम, सारे लोग बैठे हैं, वहां आप एवरी का यूज करोगे। कहना तो आप वहां पर भी यही चाह रहे हो कि प्रत्येक एक एक करके, लेकिन ईच का मतलब है कि जहां संख्या दो या दो से ज्यादा हो, एवरी का मतलब संख्या बहुत ज्यादा है, वहां आप एवरी का प्रयोग करेंगे। आगे either boy stole the pen, भाई एक बच्चे ने, किसी भी बच्चे ने जो है पेन को चुराया। आइदर के साथ आप और का प्रयोग कर सकते हैं, आइदर राम और श्याम, आइदर राम और Shyam will go to market, मतलब क्या है, या तो राम या फिर श्याम मार्केट जाएगा। तो आइदर जो है वो राम को क्वालिफाई कर रहा है और और जो है वो श्याम को क्वालिफाई कर रहा है। तो और और आइदर क्या है, ये ये DISTRIBUTIVE ADJECTIVE है। दोनों में कह दिया भाई, दोनों में से एक तो जाएगा, दोनों में से अलग अलग काम को बांट दिया है। इसी प्रकार से neither girl knows how to cook, neither का प्रयोग होता है नहीं में, नेगेटिव सेंस में, और आइदर का प्रयोग होता है पॉजिटिव सेंस में। इसका प्रयोग पॉजिटिव सेंस में और नीदर का प्रयोग नेगेटिव सेंस में, कि नीदर गर्ल, कोई भी लड़की, नोज नहीं जानती, how to cook, कैसे पकाया जाए, कैसे खाना बनाया जाए। नीदर गर्ल नोज, कोई भी लड़की नहीं जानती, यानी कि एक एक लड़की की बात हो रही है, डिस्ट्रीब्यूट में जितनी भी लड़की है कोई भी नहीं जानती how to cook. या each hen has her own personality. अब यहां देखिए, ईच हैन जो प्रत्येक मुर्गी है उसकी अपनी पर्सनैलिटी होती है, लेकिन अगर मैं ये करूं कि every hen lays eggs. अब देखिए मैंने यहाँ हैन के साथ ही ईच का प्रयोग कर दिया और यहाँ हैन के साथ एवरी का प्रयोग कर दिया। यहाँ पर क्या है, यहाँ पर है उनकी इंडिविजुअल एक एक करके। मैंने आपको बताया कि एक एक की बात जब होगी बिल्कुल अलग अलग इंडिविजुअल ईच का प्रयोग करेंगे, और जब कलेक्टिवली बात होगी एवरी हैन का मतलब है कोई भी मुर्गी है, तो सारी की सारी मुर्गी में कोई भी है उनमें से वो अंडे देती है। तो यहाँ पर मैंने प्रयोग किया एवरी का। तो I hope कि आपको एवरी और ईच के बीच में तो डिफरेंस पता चल गया होगा। जैसे हमने आइदर के साथ और का प्रयोग किया है, ऐसे ही हम नीदर के साथ नोर का प्रयोग कर सकते हैं। कैसे? Neither Ram nor Mohan, nor Mohan did it. भाई ना तो राम ने और ना ही मोहन ने इस काम को किया, यानी कि दोनों में डिस्ट्रीब्यूशन है। तो DISTRIBUTIVE ADJECTIVE में आप किन का प्रयोग कर सकते हैं? ईच का, एवरी का, आइदर और नीदर। इनका प्रयोग आप DISTRIBUTIVE ADJECTIVE में कर सकते हैं। एक बात हमेशा ध्यान रखनी है कि जो नाउन है वो इनके साथ ही होगा, इनके साथ ही है नाउन, पर्सन, चाइल्ड, आइदर के साथ बॉय, नीदर के साथ गर्ल, ईच के साथ हैन। अगर इनके साथ नाउन नहीं होगा तो फिर वो DISTRIBUTIVE ADJECTIVE नहीं हो सकता। वो क्या होगा? डिस्ट्रीब्यूटिव प्रोनाउन होगा। उसके लिए आपको देखनी पड़ेगी प्रोनाउन की वीडियो के डिस्ट्रीब्यूटिव प्रोनाउन वो कैसे हो सकता है। आइए करते हैं अपना आखिरी टाइप। अब करते हैं EMPHATIC ADJECTIVE। एम्फेटिक किसी चीज के ऊपर जोर डालना, दबाव डालना, प्रेशर से कहना। जब आप ये कहते हैं कि ये चीज मेरी ही है, अरे एक तो ये कहना कि यह पेन मेरा है, अरे क्या कहना यह पेन मेरा ही है, पे मेरा ही है, उस चीज पे प्रेशर डालना। तो देखिए an ADJECTIVE which lays emphasis on a noun, जो एक नाउन के ऊपर प्रेशर डालता है, उसके ऊपर दबाव डालता है, स्ट्रांगली पूरी ताकत से ये कहने की कोशिश करता है कि ये चीज उसी से बिलोंग करती है। जैसे वंस ओन डीड्स, किसी के भी अपने ही काम, ओन उसके अपने, डीड्स क्या है यहां पर? नाउन है, और डीड्स कौन से बताए, काम भी कौन से बताए, उसके अपने। आज आप इसको आप हिंदी में निजवाचक विशेषण कह सकते हैं, जो किसी चीज के ऊपर पूरा प्रभाव डालता है। डिसाइड्स वंस फ्यूचर, भाई जो आदमी के अपने ही काम हैं, अपने ही जो उसके कार्य हैं, वो उसका फ्यूचर डिसाइड करते हैं। तो जो ओन है वो डीड्स को इस नाउन के ऊपर प्रेशर डाल के कह रहा है कि अपने ही काम। तो ओन क्या है यहाँ पर? EMPHATIC ADJECTIVE. अब देखिए it is my own car, मैं ये भी कह सकता था कि it is my car, यह मेरी कार है, लेकिन यहाँ का क्या मतलब है कि यह मेरी अपनी ही कार है। कई बार आप किसी गाड़ी में जाते हो किसी रिलेटिव के यहाँ, वो पूछते हैं ये कार आपकी है? अगर आपकी अपनी होगी, हाँ ये अपनी ही है, ये मेरी अपनी ही है। मेरी अपनी ही का, का मतलब है कि वो किसी और से बिलोंग नहीं करते, प्रेशर डालना। It is my own car, तो ओन यहाँ पे क्या हो गया? EMPHATIC ADJECTIVE हो गया, और ये हो गया नाउन, क्योंकि किसी नाउन के ऊपर प्रेशर डालता है। The same boy went there, ये भी कह सकते थे the boy went there, लड़का वहाँ गया, लेकिन कहा the same boy, यही वाला लड़का, उसी बात पे प्रेशर डाला कि वो वाला नहीं जो वहाँ खड़ा है, ये वाला, the same. तो सेम क्या है? वो EMPHATIC ADJECTIVE है और वो बॉय के साथ है, बॉय के ऊपर प्रेशर डाल रहा है। This is the very place where I met him, ये भी तो बोल सकते थे this is the place, very को छोड़ सकते थे कि this is the place where I met him, जहाँ मैं उसको मिला, कि यह वह जगह है जहाँ मैं उसको मिला, लेकिन प्रेशर डाल रहे हैं कि this is the very place, ये वही जगह है, वही वाली जगह है जहाँ पे मैं उसको मिला। तो प्लेस यहाँ पे क्या हो गया? नाउन, और नाउन को एम्फेसाइज कौन कर रहा है? नाउन के ऊपर जोर कौन डाल रहा है? वेरी। तो वेरी हो गया यहाँ पर EMPHATIC ADJECTIVE। She is the only girl, वही, वही वाली लड़की, वही केवल एक ऐसी लड़की थी, उसी के ऊपर प्रेशर डाल रखा है। She is the only girl who helped me, जिसने मेरी मदद की। कि she is the only girl, only girl का मतलब कि केवल एकमात्र, एकमात्र ऐसी लड़की, एकमात्र वही लड़की। तो गर्ल क्या हो गया? ये यहाँ पे नाउन हो गया, और नाउन को कौन एम्फेसाइज कर रहा है? ओनली। तो यहाँ पर अगर हम बात करें कि आपका ओन, आपका सेम, ओनली और वेरी, ये जो वर्ड्स हैं जब इनको नाउन फॉलो करता है, इनके पीछे क्या आता है? नाउन आता है। जैसे ओन्स के साथ नाउन आ गया, डीड्स, ओन के साथ कार, सेम के साथ बॉय, वेरी के साथ प्लेस, ओनली के साथ गर्ल। जब ये इनके साथ कोई नाउन आता है और ये नाउन को एम्फेसाइज करते हैं, इनके बारे में बताते हैं, तो ये सब के सब क्या होते हैं? ये EMPHATIC ADJECTIVE होते हैं। इस प्रकार से हमने क्या कर लिए? सारे के सारे ADJECTIVE कर लिए। इस प्रकार से हमने ADJECTIVE के सारे टाइप्स, जिनके नाम है ADJECTIVE of quality या DISCRIPTIVE ADJECTIVE इसको बोल सकते हैं, proper ADJECTIVE, ADJECTIVE of number, demonstrative adjective, possessive adjective, ADJECTIVE of quantity. और इसके बाद क्या है? Interrogative adjective, exclamatory adjective, noun adjective या फिर इसको बोल सकते हैं adjectival noun, participial adjective, distributive adjective या फिर EMPHATIC ADJECTIVE. इस प्रकार से we have done 12 types of ADJECTIVE. और अक्सर हमें बुक्स में 7 या 8 टाइप्स मिलते हैं, आपने डिटेल में इनको देखना है। और इससे पहले ज़रूरी हो जाता है नाउन और प्रोनाउन की वीडियो देखना, जो मैं पहले ही अपलोड कर चुका हूं। I hope आपको पूरे ADJECTIVE समझ में आ गए होंगे। फिर भी आपको कोई डाउट रहता है तो आप कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखिए। और हाँ, अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक करना और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thank you, have a nice time.